प्रश्न है, किस भारतीय राज्य को पांच नदियों की भूमि कहा गया है? आपके ऑप्शन हैं option A Uttarakhand, option B Himachal Pradesh, option C Haryana या ऑप्शन डी पंजाब। अपना आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी पंजाब। पंजाब को पांच नदियों की भूमि कहा जाता है। अगला प्रश्न है, सूर्य ग्रहण कब होता है या सूर्य ग्रहण किस स्थिति में होता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है, ऑप्शन बी जब पृथ्वी और चंद्रमा के बीच सूर्य आ जाता है, ऑप्शन सी जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है या ऑप्शन डी जब सभी ग्रह एक सीधी कतार में होते हैं। ऑप्शन देखकर अपना सही आंसर चूज कीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और डेली जीके जीएस और करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अगला प्रश्न है, घाना पक्षी अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए गुजरात में, ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन सी असम में या ऑप्शन डी राजस्थान में। अपना आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी राजस्थान। अगला प्रश्न है, सतह क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व की सबसे बड़ी मीठे अथवा ताजे पानी की झील कौन सी है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए कैस्पियन सागर, ऑप्शन बी एरी झील, ऑप्शन सी झील बलखस या ऑप्शन डी सुपीरियर झील। अपना आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी सुपीरियर झील। अगला प्रश्न है, बराबर की गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए जम्मू और कश्मीर में, ऑप्शन बी बिहार में, ऑप्शन सी हिमाचल प्रदेश में या ऑप्शन डी उत्तराखंड में। ऑप्शन देखकर अपना सही आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी बिहार। वीडियो को जरूर लाइक कर देना और आने वाली वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। एपीसेंटर शब्द का उपयोग निम्नलिखित में से किसके वर्णन के लिए किया जाता है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए समुद्री तरंग के लिए, ऑप्शन बी सुनामी के लिए, ऑप्शन सी भूकंप के लिए या ऑप्शन डी ग्लेशियर के लिए। अपना आंसर दीजिए। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी भूकंप। अगला प्रश्न है, बनिहाल नामक पहाड़ी दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए जम्मू और कश्मीर में, ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश में, ऑप्शन सी उत्तराखंड में या ऑप्शन डी सिक्किम में। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करना। अपना आंसर दीजिए।
इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए जम्मू और कश्मीर में। अगला प्रश्न है, भागीरथी और अलकनंदा नदियां एक साथ किस स्थान पर मिलती हैं? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए हरिद्वार में, ऑप्शन बी देवप्रयाग में, ऑप्शन सी देहरादून में या ऑप्शन डी गौमुख में। अपना आंसर दीजिए। सही उत्तर होगा ऑप्शन बी देवप्रयाग। अगला प्रश्न है, मुंडा और संथाल किस भारतीय राज्य की प्रमुख जनजातियां हैं? आपके ऑप्शन होंगे ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश की, ऑप्शन बी बिहार की, ऑप्शन सी मध्य प्रदेश की या ऑप्शन डी झारखंड की। अपना आंसर दीजिए और फेसबुक पेज को ज़रूर फॉलो कर लीजिए। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी झारखंड में। अगला प्रश्न है, रेडक्लिफ रेखा किन दो देशों के बीच की सीमा रेखा है? आपके ऑप्शन हैं ऑप्शन ए भारत और पाकिस्तान की, ऑप्शन बी भारत और चीन की, ऑप्शन सी भारत और म्यांमार की या ऑप्शन डी भारत और अफगानिस्तान की। अपना आंसर दीजिए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए भारत और पाकिस्तान में। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और डेली जीके जीएस और करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए हमारे चैनल shiksha Meri Dost को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक को जरूर फॉलो कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद, पढ़ते रहिए।